सो फ्रेंड, आप जानते होंगे कि अगर हम कंपेयर करेंगे, अगर एफडी कंपेयर करते हैं या Mutual Fund कंपेयर करते हैं तो सब लोग को पता है कि Mutual Fund आजकल बहुत अच्छा रिटर्न दे चुका है। वेयर अगर एफडी की बात करें तो लास्ट अगर टेन ईयर का रिकॉर्ड हम देखते हैं तो एफडी का पहले तो चलो ठीक है सेवन टू एट परसेंट मिल भी जाता था, लेकिन आपको पता है कि आज एफडी का रेट इतना कम हो गया कि फोर टू फाइव परसेंट मिलता है, सभी को पता है। सो आज की वीडियो में आपको डिस्कस करूँगा, Phone Pe से लाइव दिखाऊंगा कि हम किस तरह स्मॉल कैप कंपनी में Invest करते हैं और यस, रिटर्न यहाँ पास ना आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलने वाले हैं जो आप सोच नहीं सकते। मतलब एफडी से सात से आठ गुना रिटर्न आपको मिल सकते हैं। लेकिन स्मॉल कैप फंड में थोड़ा रिस्की तो होता है, लेकिन स्मॉल कैप फंड का मैं आपको ना लास्ट टेन ईयर्स का रिकॉर्ड दिखाऊंगा with the help of PhonePe. Live आपके सामने इन्वेस्टमेंट करूंगा, सो आप लाइव देखोगे और लास्ट में अपना पोर्टफोलियो दिखाऊंगा किस तरह मुझे ना कुछ फंड ने मोर देन थर्टी परसेंट रिटर्न दिया है। सो स्टे ट्यून, जो मेरे चैनल पहली बार आए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन क्लिक कर देना सो that इस चैनल की सारी वीडियोस आपको मिलती रहे। So without any further delay चलो मैं सीधे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करूंगा और दिखाऊंगा आपको कि किस तरह मैंने स्मॉल कैप कंपनी में Invest किया, किस पे, Phone Pe की मदद से, और किस तरह उसका रिटर्न बहुत अच्छा मिला है। चलो देखते हैं लाइव। सो फ्रेंड, सीधे मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करूंगा और स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरह मैंने Invest किया और Invest करने के बाद कितना रिटर्न मुझे मिला। एक एक फंड के बारे में जानकारी आपको दूंगा। स्क्रीन रिकॉर्डिंग बिल्कुल आपको दिख रही होगी। सो स्टार्ट करते हैं without any further delay. Start करते हैं, सीधे चलते हैं। किस पे चलेंगे? सीधे चलेंगे Phone Pe एप्लीकेशन पे। ठीक है, आप देखते जाना स्क्रीन पे आपको सब कुछ दिख रहा होगा क्योंकि सब कुछ मैं आपके सामने लाइव कर रहा हूँ और आपको दिखेगा कि यार रियल में कितना स्मॉल, कितना सिंपल है Invest करना और Invest करने की ताकत धीरे धीरे हम Invest करते हैं ना तो हमें कितना अच्छा रिटर्न मिलता है। लोग आजकल डरते हैं केवल हंड्रेड रुपीज़ में Invest करने से, आपको बताऊं, लेकिन कोशिश करो जितना आप Invest करोगे ना उतना ज़्यादा आपको ज़्यादा स्वाद मिलेगा किस चीज़ का, कि मेरा पैसा कितना तेज़ी से बढ़ा है। शुरू में आपको ज़रूर थोड़ा कम दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ेगा ना तो आपको फील होगा कि यार कितना तेज़ पैसा बढ़ा है। मैं आपको खुद दिखाऊंगा, इन्वेस्टमेंट का ज़्यादा समय नहीं हुआ लेकिन रिटर्न यहाँ पर थर्टी परसेंट मुझे मिला है। सो डायरेक्ट आपको चलते हैं अपने एप्लीकेशन पे। देखो सीधे मैं जाऊंगा वेल्थ सेक्शन पे। वेल्थ सेक्शन पे देखो जैसे मैं गया ना तो सीधे मुझे मेरा पोर्टफोलियो खुल गया है। पोर्टफोलियो लास्ट में बताऊंगा। चलो सबसे पहले देखते हैं कि क्या-क्या इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ हैं यहाँ पास है। देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, सीधे मैं आपको चलूँगा दिखाऊंगा। लार्ज कैप फंड आपको दिख रहे होंगे, स्मॉल कैप फंड है, मिड कैप फंड है, फ्लेक्सी कैप फंड है, सेक्टरल फंड है, इंडेक्स फंड है, बहुत सारे फंड है। Phone Pe तो बहुत सारा, बहुत सारे चीज़ें उन्होंने दे दिया है Phone Pe ने, आप यहाँ से Invest कर सकते हो, कितना ईजी बना दिया है। चलो जो आपसे वादा हुआ था स्टार्ट करते हैं सीधे स्मॉल कैप फंड में। अब स्मॉल कैप फंड में आप अगर देखोगे तो मैं छोटा-छोटा एग्जांपल आपको दिखाऊंगा, बहुत ही ध्यान से देखना वीडियो, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत सारे पैसे को बढ़ाएगा भी, Invest भी करेगा, सेव भी करेगा। ठीक है ना। देखो सबसे पहले बात करते हैं हम kotak small cap fund के बारे में। देखो Kotak small cap fund की अगर बात करें ना तो यहाँ पास उसका लास्ट थ्री इयर्स का थर्टी थ्री परसेंट इसका रिटर्न दिया है यहाँ पास। अगर और हम इसको ज़्यादा देखते हैं तो आप यहाँ देख सकोगे यहाँ पास कि लास्ट फाइव ईयर्स से, लास्ट फाइव ईयर्स का सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट इसका रिटर्न है लास्ट फाइव ईयर्स से। और जब से ये लॉन्च हुआ है कोटक स्मॉल कैप फंड, जब से लॉन्च हुआ है, आपको क्लियर दिख रहा होगा, जब से लॉन्च हुआ है तब से इसका परसेंटेज हुआ है 17.35%। आप बोलोगे सर कितना अच्छा परसेंटेज है, क्योंकि अगर मैं बात करूं एफडी की बात करूं, आरडी की बात करूं, इनफैक्ट गोल्ड की भी बात करूं, लोग इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पास ना रिटर्न मुझे बहुत कम मिलता है, फाइव टू सिक्स परसेंट रिटर्न मिलता है, सेवन परसेंट रिटर्न मिलता है। लेकिन कोटक स्मॉल कैप फंड ने जब से लॉन्च हुआ है ना माय डियर फ्रेंड, तब से सत्रह परसेंट रिटर्न दिया है। लास्ट फाइव ईयर में सत्रह परसेंट, लास्ट थ्री ईयर में थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री नाइन। अब लोग बोलते हैं रिस्की है, लेकिन आप देखो जब से लॉन्च हुआ है, कब से लॉन्च हुआ है, दो हज़ार पाँच से लॉन्च हुआ है, दो हज़ार बाईस चल रहा है ये, सत्रह साल हो गए और तब से सत्रह परसेंट रिटर्न दिया है लास्ट थ्री ईयर का थर्टी सिक्स। आपके सामने डेटा है, बिल्कुल मैं कोई मनगढ़ंत डेटा नहीं दे रहा हूँ, सब कुछ आपके सामने डेटा है। फंड साइज आपको पता है, इसका फंड साइज अच्छा फंड साइज है काफ़ी, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक्सपेंस रेशियो 1.91 है, मतलब थोड़ा सा फंड मैनेजर जो आपके फंड को मैनेज करते हैं थोड़ा बहुत अपनी फीस लेते हैं, लेकिन आपको रिटर्न इतना अच्छा मिल जाता है कि फीस देने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहती, ठीक है ना। देखो अब इसका अमाउंट जो इन्वेस्ट कर, मैं हमेशा बोलूँगा अपनी ऑडियंस को, जो मेरे दोस्त हैं, मैं बोलूँगा कि आप इन्वेस्ट करते हो ना तो एक साल के अंदर मत निकालो, क्योंकि अगर एक साल के अंदर आप निकालोगे ना तो आपको ना एक परसेंट चार्ज लग जाएगा आपको, जो भी आप कर निकालोगे तो उसका रिडीम्पशन चार्ज। अच्छा, कुछ लोगों को डाउट होता है कि सर पैसे निकाल सकते हैं क्या? डेफिनेटली पैसे निकाल सकते हो, वीडियो मैंने बना रखा है, आप आराम से पैसे निकाल लो, जब जब भी आपको ज़रूरत पड़े ना, फ़ोन पे इतना सिंपल बना रखा है इन चीज़ों को, आराम से आप पैसे इसमें निकाल सकते हो, ठीक है। अब देखो ऑप्शन हमारे पास दो चीज़ आते हैं, बैक करता हूँ मैं। देखो ऑप्शन हमारे पास दो चीज़ आएंगे ऑप्शन यहाँ पास, आपका मंथली SIP का ऑप्शन आएगा, वन टाइम का SIP आएगा। अगर मंथली SIP प्लान करोगे तो कोशिश करो कि मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ हर मंथ आपको यहाँ इन्वेस्ट करना है। देखो यहाँ कंडीशन बता दिया है, देखो रिटर्न अच्छा चाहिए ना आपको तो कोशिश करना होगा आपको थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आपको अच्छी करनी होगी। वन थाउजेंड आपको कर दिया, आप वहाँ पास इंटर अमाउंट आप करोगे वन थाउजेंड करोगे, मिनिमम करना होगा, और यहाँ पास आपको इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करना होगा। इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं, सेटअप ऑटो पे करना होगा सिंपल। ऑलरेडी मैंने इन्वेस्ट कर रखा है इसलिए अभी कर नहीं रहा हूं, लेकिन आप इसमें आराम से कर सकते हो। सेटअप ऑटो पे करोगे तो आराम से आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। पहली बात, वन टाइम अगर करना चाहते हो तो मिनिमम आपको फाइव थाउजेंड इसमें डालना पड़ेगा, ठीक है, ओके, मिनिमम फाइव थाउजेंड आपको डालना पड़ेगा। फाइव थाउजेंड आप डालोगे तब आपका रिटर्न बहुत अच्छा मिलेगा। ये बात हो गई, हम कोटक स्मॉल कैप फंड की बात कर रहे हैं। मैं आपको पांच बेस्ट बताऊंगा, किसी में भी शुरू करो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन शुरू करो। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जब तक आप चलना शुरू नहीं करोगे तो मंजिल तक नहीं पहुंचोगे, इसीलिए शुरू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, kotak small cap fund के बारे में बात कर लिया हमने। अगला बात करेंगे ICICI Prudential small cap fund के बारे में बात करेंगे। इस फंड के बारे में अगर मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा ना, तो ये जब से लॉन्च हुआ है 11.83 का परसेंट है, लेकिन लास्ट थ्री ईयर में 30.7 परसेंट का रिटर्न दिया है। तो कुछ लोग ऐसे भी कर सकते हैं, तीन साल तक इन्वेस्ट करो, पैसे देखते रहो, पैसे थोड़े से बढ़ते हैं तो आराम से आप रिडीम कर सकते हो। मार्केट अभी बहुत अच्छा है, तो बहुत अच्छा टाइम है, इन्वेस्ट करो, यहाँ पास आपके पैसे अच्छे से रिटर्न होके मिलेंगे। जब से लॉन्च हुआ है, देखो 2007 से लॉन्च हुआ है ये, 2007 से लॉन्च होने के बाद ये लगभग 12 परसेंट आपको दिया है। लास्ट फाइव ईयर में 15 परसेंट रिटर्न दिया है। इसका भी फंड साइज बहुत अच्छा है। इसमें सबसे अच्छा मिनिमम आप हंड्रेड रुपीज़ से इन्वेस्ट कर सकते हो यार। तो हंड्रेड रुपीज़ से इन्वेस्ट करने के बाद कुछ नहीं करना है, आप हर महीने सौ रुपये केवल डाल सकते हो। बहुत अच्छा इसने दिया है। देखो आप अगर अभी स्टार्ट करोगे तो आपका नेक्स्ट मंथ से पाँच तारीख से SIP चालू हो जाएगी। ऑटो पे कर दोगे तो अपने आप अकाउंट से कटेगा, सिंपल सी बात है। वन टाइम ऑप्शन अगर कर रहे हो तो यहाँ पास आपको मिनिमम वन थाउजेंड रुपीज़ डालना पड़ेगा, करेक्ट, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। चलो तो ये हो गया अपना ICICI Prudential small cap fund. Advait please, ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। अब अगले हम बात करते हैं SBI small cap fund के बारे में बात करेंगे। आप मोबाइल खेलो आराम से, मोबाइल खेलो आप। SBI small cap fund के बारे में बात करेंगे यहाँ पास। तो इसमें अगर मैं आपको रिकॉर्ड दे, क्योंकि हमारा तीसरा स्मॉल कैप फंड है, रिटर्न बहुत अच्छा इसका है। अगर इसके बारे में बात करते हैं हम इस S B I small cap fund के बारे में, देखो जब से लॉन्च हुआ है ये S B I small cap fund, जब से लॉन्च हुआ है ना, हाँ, जब से S B I, S B I small cap fund launch हुआ है ना, तब से लगभग बीस परसेंट का रिटर्न दिया है। अब बीस परसेंट रिटर्न देने के बाद last three year, last three year का डेटा बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप इन्वेस्ट करके ना अच्छा खासा पैसा, आप मोबाइल देखो आराम से, लास्ट थ्री इयर्स का आप करके ना आराम से आप थर्टी वन पॉइंट फाइव सिक्स का परसेंटेज निकाल सकते हो, ठीक है। बहुत अच्छा है यहाँ रिटर्न लास्ट थ्री ईयर्स का बहुत अच्छा है। जब से ये लॉन्च हुआ है, दो हज़ार नौ से लॉन्च हुआ है, तब से इसका बीस परसेंट रिटर्न दिया, बहुत अच्छा परसेंटेज यहाँ पर दिया है। आप इसमें मिनिमम फाइव हंड्रेड से पैसा निकाल सकते हो, ठीक है। ओके, आप मोबाइल चेक करो अद्वैत, देखो, सॉरी वो अद्वैत थोड़ा सा <laughs> परेशान कर रहा है, ठीक है। लेकिन अब समझ में आया ना कि देखो S B I small cap fund के बारे में आपको मैंने बता दिया, पहले कोटक का बताया था, कोटक के बाद आपका ICICI Prudential small cap fund बहुत अच्छा फंड है। तीसरा है S B I small cap fund के बारे में। चौथा जो मेरा फेवरेट है Nippon India small cap fund. देखो Nippon India small cap fund के बारे में अगर बात करूंगा, आपको जानकारी दूंगा ना, तो बहुत अच्छा है। जब से लॉन्च हुआ है मोर देन नाइनटीन परसेंट का रिजल्ट ये मिला है यहाँ पर, मतलब मान के चलो कि बीस परसेंट आपको मिला है जब से लॉन्च हुआ है। अब देख, आप देख सकते हो यहाँ पर लॉन्च कब हुआ है, लॉन्च हुआ है सोलह सितंबर दो हज़ार दस से, मतलब देखा जाए तो बारह साल हो चुके हैं इस फंड को लॉन्च किए हुए।
और सबसे अच्छी बात जो लग रही है आपको देख रहे होगे कि पिछले तीन सालों में ना थर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है, कमाल का रिटर्न है यार। आप अगर किसी से भी कंपेयर करो, गोल्ड से कंपेयर करो, आप F D R D anything कुछ भी कंपेयर करोगे, पी पी एफ वगैरह से, बहुत अच्छा रिटर्न है। मैं तो कहूँगा जल्दी शुरू करो, जितना देर कर रहे हो ना उतनी प्रॉब्लम हो रही है, जल्दी शुरू करो, ठीक है ना। यहाँ पास इन्वेस्टमेंट आप चालू कर सकते हो हंड्रेड रुपीज़ से, बहुत ही सिंपल बनाया है, ठीक है ना। और जब चाहे तब पैसे आप निकाल सकते हो, रिडीम कर सकते हो, वीडियो मैंने बनाई है, खरीद कर सकते हो, ठीक है। तो हंड्रेड रुपीज़ से आप स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है ना, ये चीज़ है। अब यहाँ पास आप वन टाइम में भी स्टार्ट कर सकते हो। अगर वन टाइम आपको शुरू करना है ना, तो वन टाइम शुरू करने के लिए आपको मिनिमम वन थाउजेंड रुपीज़ करना पड़ेगा। वन थाउजेंड शुरू करोगे तो वन टाइम मतलब होता है जब आपको पैसे मिले ना तब इन्वेस्ट कर दो, टेंशन खत्म है, ठीक है ना। तो वो वन टाइम का मतलब होता है। तो बहुत ही सिंपल है, कोई टेंशन वाली इसमें बात नहीं है आपकी, ठीक है। अब देखो, हमने कोटक का देख लिया, आईसीआईसीआई देख लिया, एसबीआई का देख लिया, निप्पॉन का देख लिया, एक और फंड के बारे में आपको बाद में बात करूंगा। इन पांचों में से किसी को आप सिलेक्ट कर सकते हो। अब कोशिश करो दो या तीन फंड सेलेक्ट करो, पैसे बढ़ाओ यार। देखो dsp small cap fund के बारे में बात करते हैं तो dsp स्मॉल फंड का जब से लॉन्च हुआ है सत्रह परसेंट का रिजल्ट दिया है। लास्ट थ्री ईयर, पिछले तीन साल का मोर देन थर्टी वन परसेंट का रिजल्ट रहा है, ठीक है। बहुत अच्छा ये फंड रहा है। अब इस फंड में मिनिमम पाँच सौ रुपये आप इन्वेस्ट कर सकते हो। पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट करने के बाद आप अपने पैसे को बहुत अच्छा बढ़ा सकते हो। होल्ड करो, क्योंकि पिछले तीन सालों का रिकॉर्ड बहुत अच्छा था। जब से ये लॉन्च हुआ है, देखो कंपेयर करते हैं किसी से भी, अगर अपन करते हैं, जब से लॉन्च हुआ है सत्रह परसेंट का रिजल्ट दिया है, तो बहुत अच्छा जो फंड है आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको जो पांच फंड मैंने आपको बताए हैं, आप इसमें से कोई भी फंड में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। अद्वैत, हाँ देखो कोई फंड में आप इन्वेस्ट कर सकते हो, इन्वेस्ट करने के बाद आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है माय डियर फ्रेंड। चलो अब थोड़ा सा मैं आपको ना दिखाऊंगा पोर्टफोलियो, छोटा सा पोर्टफोलियो है, केवल ना आप लोग को डेमो के लिए मैंने रखा है, इसमें ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकता, नहीं करता हूँ, दूसरे में करता हूँ, लेकिन just to show your guys मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा। मैं आपसे वादा किया था कि एक फंड ने मुझे थर्टी परसेंट का रिजल्ट दिया है। देखो Nippon India large cap fund के बारे में बात करूंगा यहाँ पास। ये फंड में मैंने लगभग वन थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किए थे, करंट वैल्यू है एक हज़ार तीन सौ उनतीस। रिटर्न देखो इसका थर्टी टू पॉइंट नाइन थ्री का परसेंट मुझे रिटर्न मिला है, रिसेंट मैंने स्टार्ट किया है। तो मतलब देखा जाए तो कोई भी फंड आप कर सकते हो। ओवरऑल मुझे फोर्टीन परसेंट का अभी प्रॉफिट चल रहा है मेरा। तो आप देख सकते हो कि ये तो मैंने डेमो के लिए रखा है आप लोग को दिखाने के लिए, कभी-कभी इन्वेस्ट जो करता हूँ आप लोग को जब वीडियो बनाते हैं। तो कहने का मतलब मेरा क्या है, कहने का मेरा मतलब ये है कि आप किसी में भी इन्वेस्ट करो, किसी भी इन्वेस्ट करो आप, चाहे कोई फंड इन्वेस्ट करो, पराग पारिख करो, निफ्टी फिफ्टी करो, कहीं भी करो आप ना, मिड कैप करो, लार्ज कैप करो, इंपॉर्टेंट इज दैट स्टार्ट करो, क्योंकि स्टार्ट करोगे ना तो आपका पैसा बढ़ेगा, ग्रोथ बढ़ेगी, राइट। तो ये बातें थी जो मैं आपसे कहना चाह रहा था। I hope थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा आपको कि किसमें Invest करना चाहिए, हमें नहीं करना चाहिए। अगर नहीं कर रहे हो ना तो this is the high time आपको Invest करो, क्योंकि ना अगर आज Invest करोगे ना आपको Profit कल दिखेगा, और जब आपको Profit दिखेगा तब मुझे thank you बोलोगे कि सर वाकई बहुत अच्छा आपने बताया, आपने मुझे मोटिवेट किया कि ये स्टार्ट करना चाहिए इन्वेस्टमेंट। बहुत ही सिंपल है, जिसको डाउट है व्हाट्सअप नंबर है, मेरा नंबर है, आप क्लियर करो, उसमें देखो और आपको स्मॉल पता चलेगा कि आप कितने अच्छे से स्टार्ट कर सकते हो, Invest कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।